आम आदमी पार्टी ने हिमाचल प्रदेश के तीन जिले की चार सीटों के लिए उम्मीदवारों के नामों का ऐलान सबसे पहले किया है। राज्य में अगले महीने विधानसभा चुनावों का ऐलान हो सकता है। आम आदमी पार्टी के चार में से तीन उम्मीदवार ऐसे हैं जो छह महीने पहले तक पार्टी का हिस्सा नहीं थे। यहाँ तक कि फतेहपुर सीट के उम्मीदवार तो महज कुछ दिन पहले ही पार्टी में शामिल हुए थे। छह महीने पहले आम आदमी पार्टी में शामिल हुए प्रदेश यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष रहे मनीष ठाकुर को पार्टी ने पांवटा साहिब से टिकट दिया है। कांगड़ा जिले की फतेहपुर सीट से पूर्व सांसद डॉक्टर राजन सुशांत को प्रत्याशी बनाया गया है। कांगड़ा की ही नगरोटा सीट से उमाकांत डोगरा आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार होंगे। सुदर्शन जसपा लाहौल स्पीति और मनीष ठाकुर पांवटा साहिब सीट से पार्टी के प्रत्याशी बनाए गए हैं। भाजपा सरकार में मंत्री और सांसद रहे डॉक्टर राजन सुशांत इस बार आम आदमी पार्टी के टिकट पर फतेहपुर से चुनाव लड़ रहे हैं। डॉक्टर सुशांत भाजपा से चार बार विधायक रहे हैं। धूमल सरकार में राजस्व मंत्री भी थे। आम आदमी पार्टी ने चार सीटों पर प्रत्याशी उतार कर विधानसभा चुनावों के लिए ताकत झोंकना शुरू कर दी है। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी के तीन प्रत्याशी पहले भाजपा या कांग्रेस में रहे हैं। लिहाजा सिरमौर जिला की पांवटा साहिब, कांगड़ा जिला की नगरोटा बगवां और फतेहपुर सीट पर भाजपा और कांग्रेस के समीकरण बिगड़ सकते हैं। इन सीटों पर दोनों ही दलों की चिंता बढ़ गई है। हालाँकि भाजपा और कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि हिमाचल में आम आदमी पार्टी का कोई जनाधार नहीं है। भाजपा सरकार के मंत्री और सांसद रहे डॉक्टर राजन सुशांत इस बार आम आदमी पार्टी के टिकट पर फतेहपुर से चुनाव लड़ रहे हैं। डॉक्टर सुशांत भाजपा से चार बार विधायक रहे हैं। धूमल सरकार में राजस्व मंत्री थे। डॉक्टर सुशांत वर्ष उन्नीस में सबसे कम उम्र के विधायक बने थे। 2009 में कांगड़ा चंबा लोकसभा सीट से सांसद चुने गए। वहीं हिमाचल प्रदेश युवा कांग्रेस के अध्यक्ष और राष्ट्रीय महासचिव रहे मनीष ठाकुर मार्च 2022 में आम आदमी पार्टी में शामिल हुए हैं। उन्हें आम आदमी पार्टी ने पांवटा साहिब से प्रत्याशी बनाया है। उमाकांत डोगरा 2012 में भाजपा के साथ थे। 2017 में भाजपा से टिकट के लिए आवेदन किया था, लेकिन टिकट अरुण को दिया गया। वर्ष 2018 में उन्होंने आम आदमी पार्टी का दामन थामा था। वहीं माकपा में रहे सुदर्शन जसपा हाल ही में आम आदमी पार्टी में शामिल हुए हैं। वे वर्तमान में आम आदमी पार्टी के लाहौल स्पीति जिला प्रभारी हैं। उन्होंने भी अपने समर्थकों के साथ लाहौल स्पीति में चुनावी अभियान शुरू कर दिया है।
इसके अलावा आपको बता दें कि जिन चार सीटों पर आम आदमी पार्टी ने उम्मीदवारों का ऐलान किया है, उनमें से तीन पर 2017 में भाजपा और एक सीट पर कांग्रेस को जीत मिली थी। कांगड़ा ज़िले की दो सीटों पर आम आदमी पार्टी ने उम्मीदवार घोषित किए हैं। ज़िले की फतेहपुर सीट से इस वक्त कांग्रेस के भवानी सिंह पठानिया विधायक हैं। वहीं नगरोटा विधानसभा सीट से 2017 में भाजपा के अरुण कुमार जीते थे। इसके साथ ही सिरमौर ज़िले के पांवटा साहिब से इस वक्त भाजपा के सुखराम विधायक है। लाहौल स्पीति ज़िले की एकमात्र लाहौल स्पीति सीट से इस वक्त भाजपा के रामलाल मारकंडा विधायक है।